अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमारा immunology सेकंड हाफ का टेस्ट है, USMLE PLAB NLE NBE and AMC based। उससे पहले मैं आपको ये टाइप 1, टाइप 2, टाइप 3 और टाइप 4 की जो सेंसिटिविटी की टाइप्स हैं उनकी एग्जांपल्स याद रखने के नमूने बताता हूँ, ठीक है। टाइप 1 देखें, टाइप 1 का देखें, मैंने जब कहा था चार टाइप्स याद रखनी है तो मैंने एक फार्मूला बताया था एसिड, एसिड। तो टाइप 1 से ए था, ए में आपने याद रखना है अस्थमा, ए से अस्थमा, ए से एटोपिक और ए से एनाफिलेक्टिक, एनाफिलेक्सिस, ठीक है। इस तरह की जो भी एग्जांपल्स होंगी वो सारी किस में आएंगी, टाइप 1 में आएंगी, ठीक है। बाकी ये हम डिटेल में पढ़ा हुआ है कि इसके दो रेस्पॉन्स होते हैं। टाइप 1 में एक आपने ये चीज़ याद रखनी है कि ए से अस्थमा, एटोपिक और एनाफिलेक्सिस। और दूसरी चीज़ जो आपने याद रखनी है कि इसके दो फेज थे। पहला फेज कौन सा था, एक्यूट इमीडिएट फेज था, कौन सा याद है, इमीडिएट फेज था, और दूसरा था लेट फेज। इमीडिएट फेज में क्या रिलीज हो रही थी, हिस्टामिन, हिस्टामिन रिलीज होती है IgE की मदद से, ठीक है। और लेट फेज में arachidonic acid pathway, arachidonic acid pathway याद है। तो ये चीजें आपने याद रखनी है इसमें, ये की पॉइंट्स हैं, मोटे मोटे पॉइंट्स, इनको याद रखेंगे तो ये आपको नहीं भूलेंगे, ठीक है। क्या ए से अस्थमा, एटोपिक, एनाफिलेक्सिस, और इसके दो फेज होते हैं, हिस्टामिन इमीडिएट फेज और लेट फेज। इमीडिएट फेज में हिस्टामिन और IgE involve होंगी और आपके लेट फेज में आर्किडोनिक एसिड पाथवे जो है ना वो इन्वॉल्व होगा, ठीक है। और ये भी याद रख लें कि टाइप 1 में मैंने बार बार बताया है IgE involve होती है, टाइप 2 और 3 में IgG and IgM, लेकिन मोस्टली IgG और D delayed होती है, इसमें होती है आपके टी सेल्स, सेल मीडिएटेड होती है ये, ठीक है। ये देख लेंगे टाइप जो IG होती है इसमें एंटीजन फिक्स होती है, सॉरी एंटीबॉडी फिक्स होती है, एंटीजन क्या होती है, फ्री होती है। और टाइप 2 में आपकी एंटीजन क्या होती है, फिक्स होती है।
टाइप 1 में एंटीजन
टाइप 1 में एंटीजन फ्री होती है, एंटीबॉडी फिक्स होती है। टाइप 2 में antibody free, antigen fix, type 3 में दोनों फ्री होती है, ठीक है। ये चीजें आप याद रखें, ठीक है। ये टाइप 1 की एग्जांपल याद रह जाएंगी अब, पक्की बात है। टाइप 2 की याद रखते हैं। टाइप 2 से पहले टाइप 3 देख लें। टाइप 2 की याद करने, नमूने याद करने से पहले टाइप 3 देखते हैं कि टाइप 3 के हमने एग्जांपल्स कैसे याद रखनी है hypersensitivity की। ये एग्जांपल याद कर लें, मोस्टली क्वेश्चन इन एग्जांपल्स में से आएगा कि ये किसकी एग्जांपल है, ये किसकी एग्जांपल है, ये किसकी एग्जांपल है।
चलें जी, टाइप 3 के लिए आप एग्जांपल याद रखें कि सर आर्थस, ये सर इस तरह लिखे थोड़ा जरा, Sir Arthus completed post graduation in 3 years। जो सर आर्थस थे उन्होंने अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन 3 साल में कंप्लीट की है। तो इसमें देखें जरा क्या इसमें नमूने के सर या SER, इससे हो गया सीरम है, वो सीरम सिकनेस वाली एग्जांपल, वो डिफ्थेरिया वाली, हॉर्स वाली। अगर सीरम सिकनेस आ जाए तो वो टाइप 3 या 3 इयर्स टाइप 3 होगी। उसके बाद आर्थस, सर आर्थस, आर्थस आ जाए तो आर्थस रिएक्शन होंगे, ठीक है। आर्थस रिएक्शन ये भी टाइप 3 में, कंप्लीटेड को छोड़ दें, पोस्ट ग्रेजुएशन में आ जाए, post streptococcal glomerulonephritis, post streptococcal glomerulonephritis ये किस में होगी? टाइप 3 में। पढ़ी थी ना हमने ये एग्जांपल। पोस्ट स्ट्रेप्टोकोकल ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस जो होगी वो किसकी होगी? टाइप 3 की। इसी के अलावा देखिए पोस्ट हो गया और PO से हो गया पॉलीआर्टेराइटिस, याद है पॉलीआर्टेराइटिस हमने पढ़ी थी, पॉलीआर्टेराइटिस, ये भी किसकी होगी? टाइप 3 की होगी। और इसी पोस्ट में SR है, SLE, क्या SLE, SLE भी किसकी एग्जांपल होगी? टाइप 3 की एग्जांपल होगी। तो ये याद कर पाएंगे आप कि Sir Arthus completed post graduation in 3 years। तो सर सीरम आर्थस से आर्थस हो गया, पोस्ट स्ट्रेप्टोकोकल ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस, और इसी पोस्ट में PO से हो गया पॉलीआर्टेराइटिस और S से हो गया SLE, और ये 3 इयर्स मतलब टाइप 3 इन्वॉल्व, ठीक है। तो टाइप 3 की एग्जांपल याद रह जाएंगी, टाइप 1 की भी याद रह जाएंगी। टाइप 2 की तरफ आते हैं, टाइप 2 की तरफ। टाइप 2 में क्योंकि आपको पता है 3 इन्वॉल्व थी, या सेलुलर डिस्ट्रक्शन हो रही थी, या इन्फ्लेमेशन हो रही थी, या सेलुलर डिसफंक्शन हो रही थी, याद है 3 हो रही थी। तो सेलुलर डिस्ट्रक्शन के लिए हम करेंगे treat SLE 2 times, treat SLE 2 times। इसका क्या मतलब है? आपका जो पहला T हो गया, TR हो गया, क्या हो गया ये डिस्ट्रक्शन के लिए, टाइप 2 की डिस्ट्रक्शन के लिए, ठीक है। अब TR जो हो गया, TR, इससे हो गए ट्रांसफ्यूजन रिएक्शंस, होते थे ना ब्लड ट्रांसफ्यूजन रिएक्शंस, इससे हो गया आपके ट्रांसफ्यूजन रिएक्शंस। और E से हो गया एरिथ्रोब्लास्टोसिस, एरिथ्रोब्लास्टोसिस वो जो न्यू बार्न में डिजीज होती है, हीमोलाइटिक डिजीज न्यू बार्न बच्चे में, एरिथ्रोब्लास्टोसिस। ए से हो गया ऑटो इम्यून सॉरी हाँ, ए से हो गया auto immune haemolytic anaemia, auto immune haemolytic anaemia, और टी से हो गया थ्रोम्बोसाइटोपिनिया, टी से हो गया थ्रोम्बोसाइटोपिनिया, टी आर से ट्रांसफ्यूजन रिएक्शंस हो गए, ई से एरिथ्रोब्लास्टोसिस हो गया, ए से ऑटो इम्यून हीमोलाइटिक एनीमिया हो गया, और टी से हो गया आपका थ्रोम्बोसाइटोपिनिया। ये सारी एग्जांपल्स और साथ में SLE भी, कौन सी SLE भी are the examples of hypersensitivity type 2, hypersensitivity type 2, लेकिन सेलुलर डिस्ट्रक्शन की, ये आपने याद रखनी है, ठीक है। ये नमूने को मैंने नहीं बताया, लेकिन ट्रीट करो SLE को 2 टाइम्स। क्यों? SLE पीछे भी थी, अभी अभी हमने देखा टाइप 3 में, हमने देखा SLE type 3 में भी थी, SLE यहाँ पर भी है, मतलब हम SLE को 2 टाइम जाना क्या कर रहे हैं, ट्रीट कर रहे हैं, ठीक है। वो 3 में भी थी, 2 में भी थी, तो इसलिए टाइप 2 में आपकी ये वाली सारी इन्वॉल्व होगी। समझ आ गई है। उसके बाद है आपकी इन्फ्लेमेशन। इन्फ्लेमेशन के लिए आप एक सिंपल सा लफ्ज, जिस तरह कोई भी जैसे कोविड वायरस या कुछ भी याद रखते हैं, इस तरह एक लफ्ज याद कर लें, GRHI, GRHI, इसको याद रख लें। जी से आपका क्या बनेगा, गुड पास्चर सिंड्रोम, जी से गुड पास्चर सिंड्रोम, are से rheumatoid fever, rheumatic fever, ये रिमोटाइड फीवर हो गया आपका, और आपके एच से बनेगा hyper acute transplant rejection, hyper acute transplant rejection, और आई से हो गया इन्फ्लेमेशन। मतलब अगर आपके टाइप 2 की इन्फ्लेमेशन होगी तो उसकी ये एग्जांपल्स होंगी, Goodpasture syndrome, rheumatic fever हो गया आपका, हाइपर एक्यूट रिजेक्शन हो गई, और ये इन्फ्लेमेशन की एग्जांपल्स है, ठीक है, ठीक है। अगर नेक्स्ट कौन सा है, नेक्स्ट है इसका सेलुलर डिसफंक्शन, सेलुलर डिसफंक्शन। तो इसका देखो, my PAMP is grave, is brave, grave की जगह पे लिखे ब्रेव और ब्रैकेट में आ गया ग्रेव। माई पैम्प, एच से था hyper acute transplant rejection, my PAMP is brave if cell is dysfunction, if cell is dysfunction, if T cell is dysfunction। यहां पे मुझे पता है जो पैम्प थे, PAMP pathogen associated molecular patterns हैं, उनको कौन रिकॉग्नाइज करता था? पैम्प को टॉल लाइक रिसेप्टर नहीं रिकॉग्नाइज करते थे। टी सेल्स के ऊपर क्या होते थे? Toll like receptors, toll like receptors. ये पैथोजन के ऊपर पैम्प्स को रिकॉग्नाइज करते हैं, ये तो आपको पता है ना, पैम्प्स को रिकॉग्नाइज करते हैं। तो वो कहता है my PAMP is brave, brave यानी ग्रेव। वो कहता है मेरे जो पैम्प्स है, ये पैथोजन कह रहा है, पैथोजन कहता है माई पैम्प is brave, वो बहादुर है। If T cell is dysfunction, अगर टी सेल काम नहीं कर रहा तो मेरे पैम्प्स क्या है, ये टी सेल्स काम नहीं कर रहे, ये टॉल लाइक रिसेप्टर, तो पैम्प बहादुर है कि हम अब जो है ना जीत जाएंगे इससे। ये है, इसको याद कैसे करना है, माई से हो गया माइस्थेनिया ग्रेविस, माई से हो गया माइस्थेनिया ग्रेविस। और पैम्प, पैम्प से कौन सी डिजीज थी आपकी? पेम्फिगस वल्गारिस, याद है? पेम्फिगस, पेम्फिगस वल्गारिस, तो आप इसको वहां से याद कर सकते हैं, ठीक है। पैम्प से पैम्प, ठीक है, माइस्थेनिया ग्रेविस, और पैम्प से पेम्फिगस वल्गारिस, और ब्रेव से हो गया आपका ग्रेव, ब्रेव से हो गया आपका ग्रेव, ग्रेव डिजीज हो गई। और टी सेल डिसफंक्शन, यानी अगर आपकी सेलुलर डिसफंक्शन होगी टाइप 2 में, सेलुलर डिसफंक्शन होगी तो माइस्थेनिया ग्रेविस होगी, पेम्फिगस वल्गारिस होगी, या फिर उसको ग्रेव डिजीज होगी, ठीक है। तो ये तीनों टाइप 2 की तीनों फार्मूले याद हो गए, लिख लिए तीनों। चले अब कौन सी रह गई? टाइप 4। टाइप 4 की एग्जांपल्स रह गई, वो कैसे याद करनी है, वो कैसे याद करनी है टाइप 4 की एग्जांपल्स? चलो उसको हम देखते हैं। टाइप 4 का फार्मूला है कॉन्टैक्ट नंबर 4 सिस्टम। सिस्टम कुछ इस तरह लिखना है जिस तरह मैं लिख रहा हूं। Contact number 4 system if host has problems from graft, जो मेहमान है अगर उसको ग्राफ्ट से, डोनर से, सॉरी जो होस्ट है, जो मेजबान है, उसको अगर ग्राफ्ट से, मेहमान से कोई मसला है तो वो नंबर 4 सिस्टम पर कांटेक्ट करे, नंबर 4 सिस्टम पर कांटेक्ट करे, राब्ता करे। इसको याद कैसे करना है? इसके एग्जांपल कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस याद है? कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस एक इसकी एग्जांपल वो हो जाएगी। नंबर 4 मतलब टाइप 4 hypersensitivity. और सिस्टम से याद करें जरा, सी, अब जो यहाँ पे वाई लिखा हुआ है इसको जे कंसिडर करें, वाई को जे कंसिडर करें। Steve Johnson syndrome, Steve Johnson syndrome याद है? मैंने स्टीव स्मिथ और मिचेल जॉनसन की एग्जांपल दी थी। एक ये एग्जांपल, ये डिजीज, इसकी एग्जांपल है स्टीव जॉनसन सिंड्रोम। और इसके बाद EM से क्या था? इरिथमा मल्टीफॉर्म, याद है? इरिथमा मल्टीफॉर्म, ये भी उसकी एक डिजीज थी जो हमने टाइप 4 में डिस्कस की थी। और एक और थी TEN, TEN क्या थी? TEN किससे शुरू हो रही थी? Toxic endothelial, sorry toxic epidermal necrolysis. तो ये TEM की बजाय TEN system से, ये समझ आ गई ये वाली सिस्टम। SY को J consider करें, स्टीव जॉनसन सिंड्रोम, और EM से हो गया इरिथमा मल्टीफॉर्म, और TEM की बजाय TEN consider करें आप, यहाँ पे हो गया टॉक्सिक एपिडर्मल नेक्रोलाइसिस, ठीक है। If host versus graft disease, host versus graft disease, ये किसकी एग्जांपल होगी? टाइप 4 की। किसकी?
टाइप 4 की। बाकी आपको इसका पता है कि टाइप 4 में हम वो ट्यूबरकुलिन टेस्ट भी करते हैं और लेप्रोमिन टेस्ट भी करते हैं, वो भी इसी में आएंगे टाइप 4 में, ठीक है। वो टीबी वगैरह, क्योंकि सेल मीडिएटेड है और सेल मीडिएटेड में टाइप 1 और TH1 होता है और TH1 granuloma formation होती है, वो किस में होती है? टीबी में। तो ट्यूबरकुलिन और लेप्रोमिन टेस्ट भी टाइप 4 में। तो I hope so that के अब आपको ये एग्जांपल्स नहीं भूलेंगी, चारों टाइप्स की भूलेंगी। अगर भूल गई तो इसके अलावा मैं और कुछ नहीं कर सकता आप लोगों के लिए। चलें अब MCQs को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हमारी MCQs थी, which of the following compounds is not found in tears। तो जो टेयर्स हैं, जो आंसू हैं, मैंने जो कहा था कि हम लोग बहाते हैं अपने कीमती कीमती से आंसू और कुछ लोग मगरमच्छ के आंसू बहाते हैं, उसमें हमारे क्या क्या होते हैं? IgA भी उसमें होती है, एंटीबॉडी IgA जब हमने पढ़ा था, याद है हमने कहा था एंटीबॉडी IgA secretory fluids में होती है, आपके टेयर्स में होती है। और हमने Respiratory burst में लैक्टोफेरिन पढ़ी थी जो आयरन के साथ चिलेट करके बैक्टीरिया को एक्सक्रीट किलिंग करती है बैक्टीरिया की। ये लैक्टोफेरिन भी टेयर्स में सिक्रेटरी फ्लूइड्स में होती है। आपके लाइसोसोम, आपके जो एंजाइम्स होते हैं, ये भी आपके टेयर्स में मौजूद होते हैं, लेकिन आपकी IgE जो है ना ये टेयर्स में मौजूद नहीं होती, ये सिक्रेटरी फ्लूइड्स में मौजूद नहीं होती। So correct answer is delta. Enzymes भी होते हैं टेयर्स में, लैक्टोफेरिन प्रोटीन हमने Respiratory burst में पढ़ी थी और IgE भी हमने जब पढ़ी थी इसके बारे में भी हमने कहा था IgA antibody जो है ना ये उसमें मौजूद होती है। किस किस की ये वाली MCQs ठीक है?
क्या इसका?
नंबर 1 MCQs किस किस की ठीक है? Correct answer is delta, correct answer is delta. Next number 2, BCG is used to protect against. BCG vaccine है, ये मैं जब पढ़ा रहा था, मैं वैक्सीनेशन पढ़ा रहा था, पता नहीं इम्यूनोडेफिशिएंसी में ये था, तो मैंने वहां पर बताया था कि BCG is used against tuberculosis, TB के अगेंस्ट ये यूज होती है। तो its correct answer is tuberculosis, TB। Vaccination में हमने पढ़ा था नंबर 3 जो MCQs है यहाँ पर, वो कहता है a living microbe with reduced virulence that is used for vaccination is considered as। वो कहता है है तो लिविंग माइक्रोब है जिंदा, बट रिड्यूस्ड वायरुलेंस, उसको वीक कर दिया गया है, है जिंदा लेकिन उसको वीक कर दिया गया है। तो उस वैक्सीनेशन का नाम क्या था जो हमने पढ़ा था वैक्सीनेशन में? लाइव अटेनुएटेड वैक्सीनेशन, याद है? लाइव अटेनुएटेड वैक्सीनेशन। जो आपके टॉक्साइड होते हैं वो तो इम्यूनोजेनिक और पैथोजेनिक कंपोनेंट होता है, वो तो हो ही नहीं सकता। डॉर्मेंट ऐसी हमने वायरुलेंट, ये तो लेस वायरुलेंस कहला है, रिड्यूस्ड तो ये नहीं हो सकती। डीनेचर्ड वो तो जो इनएक्टिवेटेड होती थी, याद है, इनएक्टिवेटेड या फिर किल्ड वैक्सीन होती थी जो डीनेचर्ड होती थी। बाकी
टॉक्सॉइड वैसे क्या होता है?
टॉक्साइड जो है ना, ये देखें
पैथोजेनिक।
उसका पैथोजेनिक पार्ट हटा दें। टॉक्साइड ये होता है कि आपका एक पैथोजेनिक पार्ट होता है, एक आपका इम्यूनोजेनिक पार्ट होता है। पैथोजेनिक पार्ट हटा दें, इसको रिमूव कर दें, इम्यूनोजेनिक पार्ट ले लें। देखें डॉक्टर ईशा, जो पैथोजेनिक पार्ट होता है ये डिजीज काज करता है, पैथोजेनिक पार्ट डिजीज काज करता है, और जो इम्यूनोजेनिक या फिर टॉक्साइड पार्ट होता है, इम्यूनोजेनिक या फिर इसका नाम इसको या टॉक्साइड बोलते हैं या इम्यूनोजेनिक पार्ट बोलते हैं। इसका काम है कि ये डिजीज नहीं करता, क्या करता है? इम्यून सिस्टम को एक्टिव करता है। किसको? इम्यून सिस्टम को एक्टिव करता है। समझ आ गया? तो ये इसका होता है। तो ये एटेन्यूएटेड, तो एटेन्यूएटेड वैक्सीन वो होती है जिसमें हम माइक्रोब होता तो जिंदा है लेकिन हम उसको पैथोजेनिसिटी काज नहीं कर सकते, उसको हम वीक कर देते हैं। तो करेक्ट आंसर is delta. ये किस किस की ठीक है? Very good, very good. So let's move towards the clinical question. Your patient has episodes of eye tearing, bloodshot eyes and runny nose. It means that he or she is having some kind of hypersensitivity. ठीक है, allergic reactions हो रहे हैं उसको। Which you think may be due to an allergy. देख लें allergic reactions हैं। देखें जब पहला लाइन पढ़नी है तो वहीं से अपनी सेंस बनाना शुरू कर देना है। पहली लाइन में उसने बता दिया आपको कि that is the hypersensitivity और allergic reactions. So move towards the hypersensitivity. आगे उसने खुद भी बताया कि एलर्जी है to some plant pollen. You refer the patient to allergist who performs skin test with various allergens. Okay, कोई काम की बात नहीं थी यहाँ पर। A wheal and flare reaction is seen on the patient's back at the site where several pollens were injected. That is the key question. What is the key word? Wheal and flare. मैं आपको बताता चलूं, जहां पर भी ये wheel and flare reaction आ जाए आप वहां पर माइंड में सोच लें that is type 1 hypersensitivity. जहां पर भी ये लफ्ज़ आपको देखिए व्हील एंड फ्लेयर रिएक्शन, आपके माइंड में फौरन टाइप 1 hypersensitivity आ जाना चाहिए। व्हील का मतलब होता है इमीडिएट रिस्पॉन्स। हमने अभी अभी देखा है टाइप 1 के दो रिस्पॉन्स होते हैं ना, इमीडिएट और लेट रिस्पॉन्स। जो व्हील होता है ये इमीडिएट रिस्पॉन्स होता है, जो फ्लेयर होता है ये लेट फेज रिस्पॉन्स होता है। ये भी देख लें दोनों आप, ठीक है। टाइप 1, जहां पर ये लफ्ज आए आपके माइंड में सीधा टाइप 1 चली जानी चाहिए। टाइप 1 आपके माइंड में चली गई। What is the most likely sequence of events that produce the wheal and flare reactions? अब टाइप 1 को आपने देखना है। टाइप 1 में IgE involve होती है। आप कहते हैं ये तो मैंने देख लिया, मेरी स्पीड तेज तो नहीं है, है? हम कहते हैं कि टाइप 1 तो हमने देख लिया, लेकिन जब हमने ऑप्शंस पढ़े हैं तो तमाम में IgE involve हो रही है, तो मतलब सारी टाइप 1 है। अब इसमें हम फर्क कैसे करें? परेशान नहीं होना, सुकून से MCQs को पढ़ना है, खुद ब खुद सॉल्व हो जाएगी।
अल्फा कहती है allergen binds to IgE on the surface of B cells and interleukin 4 is released। जब आपके मास्ट सेल्स या IgE bind करती है उसके ऊपर, क्या IgE interleukin 4 release कराती है? नहीं, तो ये तो नहीं है। Allergen binds to IgE on the surface of mast cells। IgE किसके ऊपर लगी होती है? मास्ट सेल्स के ऊपर, ना कि बी सेल्स। हाँ, बी सेल्स के ऊपर वो नहीं जुड़ती, वो मास्ट सेल्स के ऊपर जुड़ती है एंड हिस्टामिन is released. क्या रिलीज कराती है ये? हिस्टामिन रिलीज कराती है। Allergen binds to IgE in plasma, क्या प्लाज्मा के ऊपर बाइंड्स होती है? नहीं। प्लाज्मा एक्टिवेट्स कंप्लीमेंट, क्या ये कंप्लीमेंट सिस्टम को एक्टिवेट, क्या ये कॉम्प्लेक्स बनाती है? नहीं, ये एक हिस्टामिन रिलीज कराती है। So correct answer is beta, correct answer is beta. Doctor Ghulam Mustafa के चेहरे पे उसके जैसे चेहरा मुस्कुरा सा गया। वो गाना है ना, कौन सा गाना है वो, जब तूने मेरे जिस्म को छुआ तो मेरे जिस्म से एक अजीब सी महक सी आ गई, वो उस तरह की मुस्कुराहट सी आ रही है उसके जिस्म से ना, उसके चेहरे से, डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा से है। ठीक है ना डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा, ये वाली एमसीक्यूज आपकी।
लेकिन मैंने बी और सी दोनों को चूज किया।
<laughs> तो मतलब आपका जो चेहरा खिला है वो अभी आपके महबूब ने आपको टच नहीं किया, उसने आस दिलाई और आप जो है ना हैप्पी हो गए।
वाह, मुझे अब चीज आती है, मैं कहता हूँ चूज किया, चलो एक तो ठीक हो गया ना।
ये डबल माइंडेड है।
चले नंबर 5 देखें। Your patient is 77 years old man with a enterococcal endocarditis who was treated with penicillin G। तो ये कीवर्ड है कि आपने यहाँ पर ड्रग्स यूज किए हैं उसको। 5 डेज लेटर, 5 दिन बाद fever and a diffuse maculopapular rash, rash बन गया है, developed. There is no urticaria, no hypotension or respiratory compromise. Urinalysis revealed proteinuria, उसका प्रोटीनूरिया हुआ पड़ा है, ग्रेनुलर कास्ट है। You suspect he may have a serum sickness. आखिर आपको कोई ना कोई कीवर्ड मिलेगा जरूर। So you have got the keyword that is serum sickness.
I K sorry I G.
Immune complex बनेगा type 2।
So serum sickness is the example of which type of hypersensitivity? I just explained that Sir Arthur has completed his post graduation in 3 years. So type 3 कौन सी इन्वॉल्व है? Type 3, serum sickness type 3 आपके माइंड में होनी चाहिए। Which one of the following immunopathic mechanism is most likely to be cause? और टाइप 3 में एसिड, टाइप 3 में कौन सी है? आई वाली। आई का मतलब इम्यून कॉम्प्लेक्स बनेगा। क्या बनेगा? सो टाइप 3 में इम्यून कॉम्प्लेक्स भी आपके माइंड में होगा। One of the drugs formed immune complex with IgG. So that is your answer, but not sure. You are going to read the remaining 3 options as well. आप अगले 3 भी पढ़ेंगे, ये नहीं कि देखा और मार दिया, नहीं, आगे भी देखो। One of the drugs activated CD4, ये तो सेल मीडिएटेड एक्टिवेटेड हो रही है। क्या टाइप 3 सेल मीडिएटेड है? नहीं, वो तो एंटीबॉडी मीडिएटेड, ह्यूमरल मीडिएटेड है, तो it's wrong. One of the drugs activated the alternative pathway of complement system. क्या कंप्लीमेंट सिस्टम इन्वॉल्व है? कंप्लीमेंट सिस्टम तो टाइप 2 में इन्वॉल्व था, याद है, सेलुलर डिस्ट्रक्शन में।
One of the drugs cross linked IgE on the mast cells and cause release of histamine, ये तो टाइप 1 है, लेकिन हमने कौन सी देखनी है? टाइप 3। कौन सी देखनी है? टाइप 3। और टाइप 3 कौन सी होती है? इम्यून कम्प्लेक्स फॉर्मेशन होती है। तो your correct answer is,
ये यहाँ पे फिर ऐसे क्यों कह रहा है urine analysis revealed proteinuria and granular count?
देखें जब टाइप 3 पढ़ी थी हमने कहा था टाइप 3 में क्या था कि ये आपकी ब्लड वेसल थी, वहां पे क्या बन रही थी आपकी इम्यून कम्प्लेक्स, उसके इर्द गिर्द न्यूट्रोफिल्स आ रहे थे, उसके इर्द गिर्द प्लेटलेट एग्रीगेशन हो रही थी, ब्लड क्लॉट बन रहा था, यहाँ से ब्लड मूव नहीं कर सकता था, यहाँ पे इस्कीमिया नेक्रोसिस होती थी, इस्कीमिया और नेक्रोसिस। जब इस्कीमिया और नेक्रोसिस होगी, जब ये आपका जहां पर भी इन्फ्लेमेशन होगी वहां पर क्या काज कर देगी, जहां पर भी ये ब्लड क्लॉट बनेगा वहां पर इन्फ्लेमेशन हो जाएगी, तो प्रोटीन्स आपकी यूरिन में आपकी क्या होंगी, प्रोटीन्स होंगी। वहां अगर आपके नेफ्रॉन में इन्फेक्शन हो रहा है तो आपको क्या हो जाएगी, नेफ्राइटिस हो जाएगी। नेफ्रॉन का इन्फ्लेमेशन तो आपकी प्रोटीन्स होंगी आपके यूरिन में, ठीक है। तो ये उस तरफ लेके जा रहा है, लेकिन आपका की पॉइंट क्या था, सीरम सिकनेस, ठीक है। समझ आ गया है कि नहीं? यार समझ तो मुझे भी आ गई है। <laughs> नेक्स्ट, ये किसकी ठीक थी? Number 5,
यही ऑप्शन है ना।
its correct answer is alpha. Very good doctor Ghulam Mustafa. Doctor Ghulam Mustafa कितनी आपकी ठीक आ चुकी है इस वक्त 5 में से?
जी 3।
Very good, you are moving very well. Number 6, of the following 4 types of hypersensitivity reactions, which one causes the hemolysis that occurs in hemolytic disease of the newborn, erythroblastosis fetalis? अभी अभी मैंने बताया है, treat SLE 2 times. So treat transfusion reactions or erythroblastosis. Erythroblastosis is the example of which type of hypersensitivity? Type 2. So it is type 2, and type 2 is always serotoxic hypersensitivity. Acid, A C से acid. ये किस किस की ठीक है? Very good, very good. Please raise your hand, hind not hand. ठीक है, नहीं ठीक, it's okay. Move towards the number 7. So correct answer is beta. Moves toward number 7. The most severe form of allergic reaction is called anaphylaxis. So pick up the word anaphylaxis. What happens? क्या होता है anaphylaxis में? क्या होता है? Anaphylaxis are the allergic reactions but systemic allergic reactions. Anaphylaxis में आपके मास्ट सेल से क्या रिलीज होती थी? हिस्टामिन। और हिस्टामिन क्या कराती है? वेसोडाइलेशन, जैसे बीपी डाउन, और ब्रोंकोस्पाज्म, जैसे आपका शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ और स्किन रैशेज और जीआईटी में डायरिया। तो इनको अपने माइंड में रखना है। Blood pressure drops, of course जब वेसोडाइलेशन होगी तो ब्लड प्रेशर ड्रॉप करेगा। जब आप पेशेंट का ब्लड प्रेशर चेक करेंगे तो वो क्या होगा? ड्रॉप होगा। अगर उसको anaphylaxis reaction. Breathing becomes difficult, shortness of breath, bronchospasm. Atopic reactions होंगे, क्यों?
क्यों? एंटोनिम्स हैं दोनों, देख लो, दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट हैं, एनाफिलेक्सिस और एटोपिक। एनाफिलेक्सिस सिस्टमेटिक होते हैं और एटोपिक लोकलाइज्ड होते हैं। याद है? याद है? टाइप 1 में हमने पढ़ा था, टाइप 1 में पढ़ा था एनाफिलेक्सिस क्या होते हैं, सिस्टेमिक होते हैं, और एटोपिक क्या होते हैं, लोकलाइज्ड होते हैं। तो ये तो, और कौन सा ऑप्शन ठीक होगा फिर, अल्फा के beta?
Both A and B.
Very good. आगे भी हमने देखा है, देखना है कि आगे क्या है, both A and B. So correct answer is delta. ये किस किस का ठीक है? Doctor Ghulam Mustafa, very good. Doctor Zubair, very well. Number 8, of the following diseases, which one is most likely to be caused by a delayed hypersensitivity reaction? So again, moving towards the example, type 4 की delayed कौन सी होती है? Type 4 होती है। Type 4 की examples कौन कौन सी है, हमने अभी देखा है। Contact number 4 system if host has problem from graft. So contact dermatitis such as poison oak, yellow oil या जो कुछ भी होता है वो कौन। ऑटो इम्यून हीमोलाइटिक एनीमिया, ये किसकी एग्जांपल है? Treat SLE 2 times, type 2। Haemolytic disease of, ये भी type 2। Post streptococcal glomerulonephritis 3, very good. Sir Arthus ने 3 साल में। सिस्टेमिक लूपस एरिथेमेटोसिस, ये टाइप 2 की भी है और टाइप 3 की भी है, दोनों की एग्जांपल है, ठीक है। और अगर दोनों में आ जाए फिर आप किसको प्रेफर करेंगे? अगर पूछ रहा हो कि एरिथ्रोब्लास्टोसिस is example of, फिर कहे 2 3 1 4, फिर आप क्या कहेंगे? फिर आपने टाइप 3 कहनी है। कौन सी कहनी है?
Immune complex
type 3 कहनी है फिर आपने, ठीक है। मोस्ट ये टाइप 3 होती है, लेकिन टाइप 2 भी हो सकती है। ये किस किस की ठीक है? Beta is the correct answer, very good very good. गलत है doctor Zubair. Number 9, your patient is 2 years old boy who has had several episodes of pustules and lymphadenitis caused by Staphylococcus aureus. His immunoglobulins and complement levels are normal. A nitro blue the tetrazolium test, मिल गया आखिरकार आपको keyword, reveals defective cells. Nitro blue tetrazolium test जिसमें एबनॉर्मल आ रहा था वो कौन सी डिजीज थी? वो कौन सी डिजीज थी? Chronic granulomatous disease. और क्रोनिक ग्रेनुलोमेटस डिजीज किस में हो रही थी? Respiratory burst में, याद है? और respiratory burst में कौन से सेल्स इन्वॉल्व होते हैं? न्यूट्रोफिल्स, याद है? न्यूट्रोफिल्स। नेट्रो ब्लू टेस्ट जब हमने पढ़ा था, नेट्रो ब्लू टेस्ट, उसमें आपकी क्रोनिक ग्रेनुलोमेटस डिजीज इन्वॉल्व थी। और क्रोनिक ग्रेनुलोमेटस डिजीज कहाँ इन्वॉल्व होती है? HMP shunt में, respiratory burst में हमने पढ़ा था। और respiratory burst में कौन से सेल्स इन्वॉल्व होती हैं? न्यूट्रोफिल्स।
तो यहाँ पे वो सेल्स पूछ रहा है कौन से सेल्स डिफेक्टिव होंगे? CD4 positive T lymphocytes, no. CD8 positive T lymphocytes, no. Eosinophils, no. Natural killer cells, no. Neutrophils, because neutrophils are involved in HMP shunt and in respiratory burst. ये किस किस की ठीक है? It was too much conceptual, क्योंकि इसमें कंसेप्ट काफी गहरे से थे। Doctor Javeria,
नहीं था देखा।
you not responding, are you here?
नहीं, मेरा सही।
आपका ठीक है डॉक्टर भैया, very good. Number 10, regarding Bruton's agammaglobulinemia, तो आपके माइंड में ब्रूटन काइनेज एगैमाग्लोबुलिनेमिया डिजीज आ जानी चाहिए, उसके बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं। Which one of the following is most accurate, कौन इसके बारे में ठीक है? ए कहता है there is a very little IgG production but IgM and IgA levels are normal. Bruton agammaglobulinemia में B cells बनते ही नहीं थे, याद है? जब B cells ही नहीं बनते हैं तो क्या कोई क्लास बनेगी? नहीं। तो वो तो कह रहा है IgM और IgA normal है, no, it's wrong. Beta, viral infections are more common than pyogenic infections. Viral infection किस वजह से होती है? T cell, TV। लेकिन जो ब्रूटन्स ए गैमाग्लोबिनेमिया है ये किसका इन्फेक्शन है? बी का। ये तो उलट ही बोल रहा है, ये तो उलट बोल रहा है, ये भी ठीक नहीं है। The number of B cells is normal, क्या बी सेल्स के नंबर नॉर्मल होते थे? No, it's wrong as well. There is a mutation in the genes of tyrosine kinase, tyrosine kinase gene में म्यूटेशन हो गई है, an important enzyme in the signal transduction pathway in B cell. So Bruton tyrosine kinase में क्या हो गई है? म्यूटेशन। ये जिसकी गलत है ना तो आगे खुद समझ जाए किस किस की ठीक। Doctor Ghulam Mustafa. Number 11।
मेरा कैमरा 50-50 में आ रहा है।
<laughs> नहीं नहीं कोई नहीं, आपने रिवीजन नहीं की थी ना।
किसी ने भी नहीं सिवा।
Which one of the following immunodeficiencies is most likely to predispose to both pyogenic infections? अच्छा, both pyogenic bacterial infections and viral infections, मतलब B cells भी खराब होने चाहिए और T cells भी। बैक्टीरियल इन्फेक्शन को कौन से सेल्स कंट्रोल करते हैं? B cells, और वायरल इन्फेक्शंस को T cells. तो वो कहता है वायरल और बैक्टीरियल दोनों इन्फेक्शन है, तो मतलब दोनों सेल्स खराब होने चाहिए। तो वो हमने देखनी है वो कौन सी डिजीज थी जिनमें दोनों सेल्स खराब होते थे। देखें ब्रूटन्स ए गैमाग्लोबिनेमिया, इसमें दोनों सेल्स खराब होते थे? नहीं, कौन से सेल्स खराब होते थे? B cells. और क्रोनिक ग्रेनुलोमेटस डिजीज में कौन से सेल्स खराब होते थे? न्यूट्रोफिल्स, यानी कि आपके न्यूट्रोफिल्स फेगोसाइटिक सेल आपके खराब होते थे, दोनों नहीं है। डाइजियार्ड सिंड्रोम में टी सेल्स, और जॉब सिंड्रोम में जॉब सिंड्रोम में कौन से सेल इन्वॉल्व होते थे?
हाँ, टी सेल्स होते हैं।
उसमें आपके टी सेल्स इन्वॉल्व थे, लेकिन severe combined immunodeficiency disease SCID में इसमें both B and T cell disorder था। तो this will be your correct answer. The answer is eta. हाँ, क्या ऐसा ठीक है? ईटा। ये किस किस की ठीक है? Very good, very good. It was conceptual, और मैंने कहा भी था SCID is important, severe combined immunodeficiency disease is important. Number 12, regarding immunodeficiency disease, which one is the most accurate? Patient who have a deficiency of IgA, उसको IgA की deficiency है, have a high incidence of pyogenic infections, bacterial infections होंगे उसको, pyogenic infections होंगे, IgA of sinuses and lungs. IgA किसको वो करती है, ट्रीट करती है?
डाइजेस्टिव और
डाइजेस्टिव सिस्टम को लाइन करती है, और ये इन्फेक्शन किसके हो रहे हैं?
रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट।
रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट के। मतलब वाकई ये वाला ऑप्शन आपका क्या है? ठीक है, लेकिन फिर से इसके ऊपर बैठ नहीं जाना। नेक्स्ट मूव करें। कॉमन वेरिएबल हेमोग्लोबिनुरिया, इसमें आपकी एंटीबॉडीज नहीं बनेगी, टिपिकली इन बॉयज, ठीक है, under the age of 6 months। क्या 6 महीने से पहले पहले उसको हो जाती थी? नहीं, 6 माह तक तो IgG उसको प्रोटेक्ट करती थी, 6 माह के बाद होती थी, क्योंकि 6 माह के बाद उसके अंदर इम्यूनोग्लोबुलिन्स नहीं बनती, फिर जाके डिजीज होती थी। तो it's wrong. In Wiskott Aldrich syndrome, the combination of antibody deficiency and complement deficiency leads to disseminated viral and fungal infection. क्या ये ठीक कह रहा है? क्या होता है विस्कट एल्ड्रिच सिंड्रोम में?
उसमें सर वास जीन होता है जो कि
वहां पे आपका वास्ट जीन डिस्टर्ब होता है कि आपकी एक्टिन प्रोटीन की रीअरेंजमेंट नहीं हो पाती। ये तो पता नहीं कंप्लीमेंट सिस्टम पता नहीं कहां कहां जा रहा है। Patients with DiGeorge syndrome, congenital thymic aplasia, have a reduced number of both B and T cells. DiGeorge syndrome में कौन से सेल्स का डिसऑर्डर होता है? टी सेल्स का थाइमिक डिसऑर्डर होता है। वो ये तो कह रहा है दोनों नहीं। Patients who cannot produce one or more of the late acting complement components such as C6, 7, 8 and 9 have episodes of angioedema including laryngeal edema that can be fatal. क्या ये होता है ऐसा? वहां पर तो क्या होता था?
मैक बनता था
मैं ये उस तरफ जा रहा है, लेकिन ये जो ये बता रहा है ये असल में टेलेंजेक्टेजिया की तरफ जा रहा है। टेलेंजेक्टेजिया में तो ATM gene का डिफेक्ट होता है, ये प्रॉब्लम तो वहां पर नहीं होता है। तो correct answer is alpha.
वो कहीं मैंने नहीं किया।
Number 13, okay, number 13, a 2-year-old boy presents with multiple skin abscess positive for Staphylococcus aureus. Past medical history is significant for recurrent infections by the same organism. The nitroblue tetrazolium test again test demonstrate an inability to kill the macroorganism. So ये टेस्ट दोबारा आ गया। ये टेस्ट कौन सी डिजीज में था? Doctor Isha, I just explained.
Chronic granulomatous.
Chronic granulomatous disease में इन्वॉल्व था ये वाला test. Nitro blue tetrazolium test, ये किस में इन्वॉल्व था आपके? सीजीडी में। और सीजीडी किस में इन्वॉल्व था आपके? HMP shunt में, Respiratory burst में। और ये इसमें कौन से सेल्स इन्वॉल्व होते हैं? न्यूट्रोफिल्स इन्वॉल्व होते हैं। सो ऑप्शन देखें, deficiency of CD4 ligand and activated C T cells, ये डिजीज तो थी किस वाली जिसमें CD4 ligand का प्रॉब्लम आ रहा था, वो कौन सी थी? हाइपर IgM syndrome थी। लेकिन हम कौन सी देख रहे हैं? हम ढूंढ रहे हैं क्रोनिक ग्रेनुलोमेटस डिजीज। ये CD4 ligand जिसमें खराब हो रहा था वो हाइपर IgM syndrome थी, याद करें। और टेरोसिन काइनेज ये तो ब्रूटन काइनेज वाली है। Inability to generate the microbial respiratory burst, oh my god, respiratory burst आ गया, it does mean that option Charlie is correct. Inability to fuse lysosomes with phagosome, इसमें आपका वो रोड सिस्टम ट्यूब्यूल वाला खराब हो रहा था, तो वो आपकी कौन सी डिजीज थी? Chediak Higashi syndrome. MHC class 2 deficiency, ऐसा कुछ भी नहीं है यहां पर। So correct answer is Charlie. ये किसकी ठीक है? Very good, very good. Structural analogue immunopharmacology, structural analogue antimetabolite cytotoxic immunosuppressive drug कौन सी थी जो कि आपके 6MP का क्या थी? 6MP का क्या थी? प्रिकर्सर थी। वो कौन सी ड्रग थी याद करें जरा, जो 6MP का प्रिकर्सर थी, 6MP में चेंज होती थी, फिर ये जाके आपके एंजाइम को इनहिबिट करती थी और आपके न्यूक्लियोटाइड की फॉर्मेशन नहीं होने देती थी। That drug name as azathioprine,
Azathioprine. Azathioprine.
Azathioprine, ठीक है,
तुक्का मेरा सही हुआ।
Very good doctor Isha. तो कमाना तो डॉक्टर ईशा से पूछे, हमेशा इसके तुक्के ठीक होते हैं। Clinical uses of immunosuppressive drugs, जो इनका काम है, इनके यूजेस क्या होते हैं इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स के? देखिए इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स कौन सी होती हैं जो आपके इम्यून सेल्स को क्या करेंगी, उनका एक्शन क्या करेंगी, कम करेंगी, उनको सप्रेस करेंगी। तो हमने इम्यून सेल्स का एक्शन कहां सप्रेस करना है? ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन में अगर वहां पर रिजेक्शन हो रही है तो हमारे टी सेल्स इंफेक्शन काज कर रहे हैं, तो हमने टी सेल्स को सप्रेस करना है, तो ऑफकोर्स हम वहां पर इसको यूज करेंगे। हीमोलाइटिक डिजीज ऑफ न्यूबॉर्न, अगर वहां पर भी रिजेक्शन वाले रिएक्शन हो रहे हैं, वहां पर हमने टी सेल को क्या करना है, सप्रेस करना है। और ऑटो इम्यून डिसऑर्डर, हमारे अपने ही बी एंड टी सेल्स अपने ही एंटीजन के खिलाफ एक्शन कर रहे हैं, हमने उनको भी क्या करना है, सप्रेस करना है। तो इन तीनों में ईटा ए बी सी में हम इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग यूज कर सकते हैं। वो खुद बता रहे हैं ना, it was a common sense, समझ आ गया। Next, viral infection is the most potent natural signal for the synthesis of which of the following cytokines। जब वायरल इन्फेक्शन होता है तो आपके कौन से सेल्स इन्वॉल्व होते हैं?
T cells. और अब बस इतना देख लें, इसमें आप याद कर लें, हमने पढ़ा था कि वायरल इन्फेक्शन में कौन से सेल्स इन्वॉल्व होते हैं, interferon alpha and interferon beta. वो CD8 भी था उसमें, CD8 cytotoxic killing भी थी, उसमें इंटरफेरॉन अल्फा और बीटा जो है ना इन्वॉल्व हो रहे थे। याद है जब हमने इंटरफेरॉन्स पढ़े थे तो वहां पे हमने पढ़ा था। Which of the following cells is involved in cell mediated immunity? Cell mediated immunity में कौन से सेल्स इन्वॉल्व होते हैं? टी हेल्पर सेल 1 और CD8 positive sales. ये कौन से सेल्स की टाइप है? बी सेल्स के टी सेल्स? T cells. याद है ना वो ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन होती थी या साइटोटॉक्सिक किलिंग होती थी। तो ल्यूकीमिया ये तो है ही कैंसर। टी सेल्स, ल्यूकीमिया क्या होता है? Leukaemia,
leukocytes होते हैं।
okay. T cells, mast cells का इन्फेक्ट होता है इसमें, थ्रोम्बोसाइट्स का डिफेक्ट होता है नहीं, इसमें कौन सा डिफेक्ट होता है? टी सेल्स में टू मच डिफेक्ट नहीं, बल्कि इसमें कौन से सेल्स इन्वॉल्व होते हैं? T cells. Too much easy. Which type of rejection takes place weeks to months following transplantation of solid organ? That is a RATA based MCQs, weeks to months. So it will be acute rejection. अगर हाइपर एक्यूट होती तो विद इन the minutes होती है और वीक्स टू मंथ्स एक्यूट होती है, और अगर आपकी क्रोनिक हो तो वो ईयर्स तक चली जाती है, लंबे टाइम तक लेके चली जाती है, ठीक है। तो correct answer is Charlie, acute rejection. Which of the following treatments can be used to reduce allergic reactions? वो कहता है एक अनअवॉइडेबल सब्सटेंस है, उस सब्सटेंस को हम अवॉइड भी नहीं कर सकते, डेली हमारा उसके साथ राब्ता भी होता है और मैं उस चीज से हूं भी क्या एलर्जिक हूं, ठीक है। वो कहता है, पेशेंट कहता है जी मैं जो है ना, मुझे जो है ना डस्ट से एलर्जी होती है, मुझे पोलन से एलर्जी होती है, लेकिन मुझे डेली बेस पे काम ऐसा करना पड़ता है कि मुझे पोलन के पास जाना पड़ता है, या फिर मुझे पेनिसिलिन ड्रग से एलर्जी है लेकिन मुझे पेनिसिलिन डेली बेस पे लगवानी पड़ती है। सो मुझे एलर्जी भी है लेकिन मैं इसको अवॉइड भी नहीं कर सकता, अनअवॉइडेबल है, तो मैं इस एलर्जिक रिएक्शन को कम कैसे कर सकता हूँ? तो हमने क्या कहा था, मैंने एग्जांपल दी थी कि डॉक्टर मुस्तफ़ा ने डॉक्टर जुबैर को एक बार थप्पड़ मारा, उसने उसको वापस थप्पड़ मारा, दूसरी बार वापस, तीसरी बार वापस, चौथी बार वो कहा ये है ही पागल। तो मतलब हमने क्या करते थे, उसकी डीसेंसिटाइजेशन करते थे कि अगर एक चीज से हमें एलर्जी है तो वही चीज हम थोड़ी थोड़ी मिकदार में बार बार देंगे, बार बार देंगे, बार बार देंगे, तो बार बार देने से क्या होगा, आपके एलर्जिक रिएक्शंस कम हो जाएंगे।
इसका ये भी तो आ सकता है रेगुलर वे या फेस
सॉरी
हाँ, ये भी तो हो सकता है।
फेस नंबर।
नहीं, अगर आपको पेनिसिलिन से हो रही है एलर्जी,
नहीं, अगर हमें वायरल पोलन से हो रही है।
अब यहाँ पर मैंने कोई ऊपर स्पेसिफिक MCQs तो नहीं दी कि आपको पोलन से हो रही है, क्या आपको कैसे हो रही है। मैं कहता हूँ आपको पेनिसिलिन से हो रही है, मास्क <laughs> पहन के घूमते रहो डॉक्टर जुबैर, आपको एलर्जी नहीं होगी, इंजेक्शन लगवाओ, कुछ भी करो पेनिसिलिन का,
तो आप मेंशन करते फिर तो आप सेकंड लग
फिर तो आप लगा सकते थे वेयर मास्क। हाँ, तो आप क्यों, आप जरा सोचें ये किसकी ठीक है, ये 20, तो इसको करेक्ट आंसर is Charlie. 20 किसकी ठीक है?
पता नहीं, आप बताएंगे।
अगर ये गलत हुआ ना, मैं आप लोगों को स्टूडेंट मानने से इनकार कर दूंगा, बिलीव मी, क्योंकि <laughs> मैंने ये MCQs आपको बार बार रिपीट कराई है।
मैं तो आप ही बताएं।
Which of the given conditions is related to absence of thymus gland? जब आपका थाइमस ही एब्सेंट होगा तो आपके कौन से सेल्स नहीं बनते? T cells. वो मैंने third pharyngeal pouch, fourth pharyngeal pouch, वो मैंने बार बार बताया था। ये मैंने कहा भी था कि thymus aplasia is too much important. जब आपका टी सेल्स नहीं होंगे तो कौन सी डिजीज होती है आपको? डाइजार्ज सिंड्रोम। कौन सी? तो correct answer is beta. Doctor Zubair ठीक है, दिखाओ जरा मुझे, मुझे डाउट हो रहा है। नहीं नहीं देख लिया मैंने, बीटा है आप, ठीक है ठीक है, बैठ जाओ। सबकी ठीक है, वेरी गुड। और ये इंपॉर्टेंट है और इजी सी MCQs थी। तो किसकी 19 ठीक है? 18,
ये तो मजाक कर रहे हैं।
17, 16, 15। Very good doctor Isha, आपकी 15 ठीक है। 14, आप डॉक्टर जुबैर आपकी कितनी ठीक है? 15, very good. Doctor Ghulam Mustafa 11, very good good.
11।
आपने NLE तो पास कर लिया है आपने, बल्कि USMLE PLAB भी पास कर लिया 15 MCQ से, ठीक है। इंशाअल्लाह ताला जब आगे इसकी रिवीजन होती जाएगी ना डे बाय डे, एक और रिवीजन एक और टच देंगे। जब हमारा MBBS complete हो जाएगा तो इसको हम MBBS को कंप्लीट करने के बाद MBBS को जब रिवाइज करेंगे
अगर वो बी और सी वाला चूज करेक्ट हो करें तो फिर।
<laughs> फिर आपकी MCQs day by day improve होती जाएंगी, ठीक है। ओके, अल्लाह हाफिज़।